नमस्कार दूस्तू आज कल इंसान घर बनाने के चक्कर में पेड काटते जा रहा है लेकिन आज हम आपको एक ऐसे इंसान के बारे में बताने जा रहे हैं जीनों ने इससे हट कर किया आज हम जीन के बारे में आपको बताने जा रहे हैं उन्होंने एक ऐसे घर का निर्मान किया है जो पेड पर बना है बतादी जीन के बारे में हम बात कर रहे हैं वो शक्स IIT ग्रेजुएट है और उदायपूर में बतोर सिविल इंजिनियर के पतपर कार्रे रहे हैं केपी सिय नाम के इस शक्स को अपना ये घर बनाने में 18 साल का समय लगा है दरसल घर बनाने में इतने साल का समय इसलिए लगा क्योंकि उनका घर सित्यासी साल पुराने एक पेड पर है और वो भी एक दो नहीं बलकि चार मंजिला केपी सिय का कहना है कि इस घर को उन्होंने ऐसे बनाया कि पेड को कोई नुकसान न पहुचे और वो आसानी से इसमें रह सके इस अनोखे घर में कमरों के अंदर से पेड की टेहनिया निकली हुई है इसमें उपर जाने के लिए सीडियों से लेकर रहने के लिए कमरे खाना के लिए किचन और नहाने धोने के लिए बातरूम इत्यादी सब सुविधा है बता दे कि केपी सिय ने इस घर को साल 2000 में बनाया था और तब से ही वो इसमें रह रहे हैं इन दिनों उनके इस घर की तस्वीरे शोशल मीडिया पर खुब बाइरल हो रही है और लोगों को ये दुनिया की ऐसी ही रोचक खबरे हम आपके लिए लाते रहें